Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPPSC से आरओ और एआरओ 2023 की जो वैकेंसी आई थी, तो इसका जो Exam है वो 11 फरवरी को जो है संपन्न हो गया। और हालांकि ये नहीं कहेंगे कि पेपर जो है बहुत अच्छे से जो संपन्न है वो हुआ, और आप सभी को ये जानकारी मिली गई कि इसका जो पेपर है वो लीक कर दिया गया, यानी कि कुछ कह सकते हैं कि असामाजिक तत्व ही उन्हें बोलेंगे जो ऐसे, अ, रास्ते पर चल के जो सिलेक्शन है वो पाना चाहते हैं, ईमानदारी पूर्वक जो कार्य है वो ना तो करना चाहते हैं और ना करवाना चाहते हैं। तो कई ऐसी जगह से ये खबर आई थी कि paperleak हो गया है। तो लगातार बच्चों की ये मांग, अ, तभी से उठा रहे कि पेपर, अ, जो दोबारा है उसको करवाया जाए, दोबारा से जो परीक्षा है वो करवाई जाए। और अगर ऐसा कुछ हुआ है, क्योंकि आप ये सोचिए कि आप Exam हॉल से Exam दे के निकले और फिर आपको पता चल रहा है कि साढ़े नौ बजे से Exam था और पेपर तो आपका साढ़े आठ बजे से टहल रहा है, डेढ़ बजे सॉरी ढाई बजे से Exam था और एक डेढ़ बजे से ही आपको हिंदी का पेपर मिल रहा है। तो सोचिए फिर आपके मन में क्या होगा, कैसे बीतेगी। और फिर आप इतना पढ़ के गए, इतनी ईमानदारी से पढ़ के गए और सिलेक्शन उनका होगा जो कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से ये जो पेपर है वो पा गए। क्योंकि इंटरनेट का ज़माना है, मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया का, तो सबको प्राप्त हो ही जाता है। सबका मतलब आप समझ ही रहे होंगे कि किसकी बात की जा रही है, जिन्होंने लीक किया और बेच दिया, फिर एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, ऐसे होते होते जो भी हुआ हो। तो लगातार ये मांग उठी, लेकिन आयोग इस चीज़ को नहीं माना। आयोग ने तुरंत हड़बड़ी में आके एक जो प्रेस रिलीज है, प्रेस नोट है, वो जारी कर दिया कि परीक्षा आपकी जो है वो साकुशल, निर्विघ्न और शुचितापूर्ण तरीके से संपन्न हो गई है और 64% लोगों ने ये परीक्षा दी। ये सारी जो चीज़ें हैं वो, आ, जो सचिव जी हैं उनके द्वारा, जो अनुसचिव जी हैं उनके द्वारा ये जो प्रेस, आ, नोट है वो जारी कर दिया गया। हालांकि ये आयोग ने इतनी हड़बड़ी में निकाला कि आयोग को खुद समझ में नहीं आया कि हमें क्या लिखना है, क्या कहना है, क्या कैसे नहीं, क्योंकि इतनी ज़्यादा जो आवाज़ है वो उठने लगी थी। तो आयोग ने हड़बड़ी में आके बहुत जल्दी में ये जो प्रेस नोट है उसको निकाल दिया कि ये चीज़ है। लेकिन फिर बच्चों ने जो है प्रोटेस्ट किया ऑनलाइन माध्यम से, ट्विटर पे लगातार पोस्ट किए, और जब ये जो ट्रेंडिंग पे चला, इसके बाद जो, आ, विपक्षी नेता हैं उन्होंने भी जब देखा मुद्दा तो इसमें उन्होंने बच्चों का कहेंगे कि साथ दिया और जो चीज़ थी उसके लिए आवाज़ उठाई, बताया कि ये ये चीज़ हुई है और अगर ऐसा हुआ है तो आयोग को इसमें देखना चाहिए, सरकार को इसमें देखना चाहिए कि क्या करना है क्या नहीं। अगर आपकी जिम्मेदारी है ये कि आपको कैसे Exam कंडक्ट करवाना है, क्या कैसे। लगातार जो ट्वीट हो रहे थे, ट्रेंडिंग पे सारा दिन चल ही रहा था और शाम से ही चल रहा था ये सारी चीज़ें, लेकिन आयोग मानने को तैयार नहीं था। लेकिन देर रात उसको समझ में आया, जो भी लगा हो जैसे भी लगा हो। फिर एक जो प्रेस नोट है वो जारी किया गया जिसमें बोला गया कि आरओ और एआरओ की प्रारंभिक परीक्षा 2023 के संदर्भ में कतिपय समाचार पत्रों और कुछ खबरें जो प्रकाशित हो रही हैं, तो उसको देखते हुए आयोग ने इस पूरी परीक्षा के लिए एक जांच के लिए आंतरिक समिति का जो गठन है वो कर दिया है। और साथ ही ये जो आ, आपके ro aro की परीक्षा है इसके सारे बिंदुओं पर एसटीएफ से इसकी जांच कराने का जो निर्णय है वो भी लिया है। इसके लिए शासन को अनुशंसा की गई है कि इसकी जांच करवाएं और शुचिता को दृष्टिगत रखते हुए ये सारी चीज़ें करनी है। हालांकि आयोग देर रात तक इस चीज़ को मान गया कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो गड़बड़ी है वो हुई है। ऐसा नहीं है कि जो प्रेस नोट उन्होंने शाम को छः सात बजे के लगभग जारी कर दिया था कि शुचितापूर्ण तरीके से हो गई है, तो वो हड़बड़ी में था, बहुत जल्दबाजी में था, लेकिन देर रात उन्हें समझ में आ गया और उन्होंने फिर ये जो अगले दिन है वो जारी कर दिया कि ये चीज़ ऐसी है। लेकिन वहीं गुप्त सूत्रों से कुछ अलग जा, जो जानकारी है वो भी प्राप्त हुई कि जो आपका Exam है उसको कराने में, एक बार Exam कराने में करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं। सही बात है, होते हैं निश्चित तौर पर, इतने संसाधन जुटाना और इतना व्यवस्थाएं करना, पेपर छापना, सारी चीज़ें वो तो है ही है, व्यवस्थाएं करना, हर जगह सेंटर बनाना, निश्चित तौर पर आयोग के लिए एक बहुत बड़ा जो टास्क है वो रहता है। लेकिन उसके बीच में कुछ कुछ मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि बहुत लोग हैं, ये कुछ चंद हैं, चंद लोग ही हैं जो इसमें सेंध मार देते हैं। इनको पकड़ना चाहिए, इनके खिलाफ कड़ी से कड़ी जो कार्रवाई है वो होनी चाहिए कि ये ऐसा करना तो दूर, सोच भी ना पाए इसके बारे में कि हम ऐसा अगला कोई पेपर हो तो उसमें ऐसा करें। जब तक इनके खिलाफ कोई ऐसी कड़ी कार्रवाई नहीं होगी तब तक हर परीक्षा में ऐसा कुछ ना कुछ ये असामाजिक तत्व लोग करते रहेंगे। और ये उनके साथ भी होना चाहिए जो कर रहे हैं और उनके साथ भी जो करवा रहे हैं, यानी कि जिन्होंने paperleak वगैरह किया है वो, साथ में जो बच्चे अगर इस तरीके से पेपर लेने का और आ, कहीं से प्राप्त हो जाए बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, एक लाख, दो लाख में, इस प्रकार से अगर जो बच्चा भी इन्वॉल्व पाया जाता है तो उसको भी कुछ ऐसा कड़ा प्रावधान या कड़ी सजा करनी चाहिए कि उसको भी लगे कि नहीं मिल रहा है, मुझे लेना नहीं है, बल्कि इसकी उल्टा शिकायत और कर देना है। तो उसके मन में ऐसा होना चाहिए कि अगर मुझे प्राप्त हो रहा है ये बीस पच्चीस हज़ार में तो लेके शिकायत और कर दे कि ये देखिए ये ये ऐसी चीज़ें चल रही, ताकि बाकी सारी चीज़ें, बाकी पेर, सारा पेपर जो है अच्छे से संपन्न हो सके, जो संस्थाएं हैं वो अच्छे से अपना कार्य कर सके। हालांकि संस्थाएं इसमें कोई दो राय नहीं कि बिल्कुल ईमानदारी के साथ जो कार्य है वो करना चाहती हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसा कर देते हैं कि क्या ही कहा जाए। तो इसमें आयोग की भी गलती नहीं है कि आयोग की ही गलती ठहरा दी जाए कि आयोग को बोला जाए कि ऐसा हो जा रहा है। इसमें कुछ अब इतना बड़ा ये सारी चीज़ें होती हैं, इतना सारा सिस्टम होता है कि कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ असामाजिक तो तत्व लोग इसमें सेंध लगा ही देते हैं। तो आयोग को इसमें कड़े कदम उठाने चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि हर बार ऐसा ही चलता रहेगा। और जो खबर मिली थी कि परीक्षा कराने में करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं तो दोबारा से Exam जो है वो नहीं कराया जाएगा, तो ये भी बिल्कुल आ, सही नहीं है कि करोड़ों रुपए खर्च होते हैं तो इसका मतलब क्या है। अगर करोड़ों रुपए खर्च होते हैं तो उसमें हम कह रहे हैं दो चार करोड़ और ऐड करिए कि फिर ये पी जो लीक जैसी समस्याएं हैं इनसे निपटा जाए, ताकि बच्चों के साथ जो ये खिलवाड़ होता है वो बार बार ना हो। एक बार हो गया, दो बार हो गया, लेकिन हर बार ना हो। जैसा कि उत्तर प्रदेश की कहें या फिर हम भारत में रहते हैं तो भारत की किसी भी परीक्षा में ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए अगर करोड़ों खर्च होते हैं तो दो चार करोड़ और करके इनको बिल्कुल अच्छे से करवाया जाए संपन्न, ताकि बच्चों के साथ कुछ भी ऐसा ना हो। तो अगर ऐसा कुछ हुआ है तो जो जांच हो रही है वो हो, और मतलब समयबद्ध तरीके से जांच हो। ऐसा नहीं कि चल रही है तो चली रही है, समय से पहले ये जो जांच है वो हो और जो दोषी हो उनको सजा हो और Exam जो है वो दोबारा हो। ये आयोग का फैसला ठीक था कि तुरंत नहीं कहा जा सकता कि हाँ लीक हो गया तो हम दोबारा Exam करा देंगे। इतनी बड़ी संस्था है, सारी चीज़ें चेक करनी होती है, इसके बाद ही कोई जो फैसला लेना होता है। और ये तो परीक्षा दोबारा से कराना एक बहुत बड़ा फैसला है, निश्चित तौर में इसमें करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। तो आयोग, ये सही बात है कि तुरंत निर्णय नहीं ले सकता है, लेकिन जो जांच वांच हो रही है इसमें देखे और फिर इसका जो Exam है वो दोबारा से करवाए और फिर इस सब चीज़ों को ध्यान में रखे कि आगे से ऐसी जो चीज़ें हैं वो ना हो। और सरकारों को भी ये सोचना चाहिए, यहाँ किसी एक राज्य की सरकार की बात नहीं हो रही है, ये हमारी भारत सरकार को भी देखना चाहिए कि किसी भी राज्य में ऐसा ना हो। तो जो चीज़ हुई है वो बिल्कुल गलत है। आगे देखिए, भरोसा रखिए आयोग पर, सरकार पर, कुछ ना कुछ निश्चित तौर पर अच्छा ही होगा आपके साथ, ठीक है। और जो हो गया है तो अब उसको कुछ नहीं कर सकते, बाकी आगे जो Exam आपका पीसीएस का लगा हुआ है उसकी तैयारी में आप अच्छे से लगे रहिए और पूरी शुभकामनाएं हैं मेरी आपके साथ कि आपका वो पेपर जो है बेहतरीन होगा। निश्चित तौर पे आप इसमें भी अच्छा प्रदर्शन करके आए होंगे, लेकिन आपसे ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन कुछ जो पैसे वाले लोग हैं उन्होंने कर दिया धोखाधड़ी के साथ। कोई नहीं, बिल्कुल भरोसा रखिए सरकार पे, आयोग पे, कुछ ना कुछ अच्छा ही देखने को मिलेगा। धन्यवाद।